ये बात निश्चिद है, अगर विकास को स्थाई रूप देना है, स्थाई रूप से विकास को गती देनी है, तो इन्फास्ट्रक्चर ये पहली आवशक्ता होती है। फिजिकल इन्फास्ट्रक्चर, सोचल इन्फास्ट्रक्चर, ये दो पट्री पर संतुलित विकास संभव होता है। अगर हम इन्फास्ट्रक्चर क्या महत्में नहीं समझेंगे, अस्थाई व्यवस्ताएं खड़ी नहीं करेंगे, तो छुटबुट प्रयासों का परणाम बहुती अल्पकालिन होता है, अस्थाई होता है। और इसलिए हमारी सरकार का लगातार प्रयास है, कि विकास को स्थाई रूप दिया जाए, व्यवस्ताएं विक्षित किये जाए, और जिसके कारण, जिस सपने को ले करके देश आगे बढ़ना चाहता है, उन सपनों को हम भली भाती पुर्ण कर पाएं। झ्यवस्ताइब नहाँ